Hello friends, welcome to study with RKB. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बहुपदों का भाग करना सीखेंगे, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है टी की घात दो ऋण तीन, इससे हमें भाग देना है दो टी की घात चार धन तीन टी की घात तीन ऋण दो टी की घात दो ऋण नौ टी ऋण बारह में। ठीक है, तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। देखिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है, भाग में जो प्रथम पद होता है जिससे भाग दे रहे हैं उसका और जिसमें भाग दे रहे हैं उसके प्रथम पद को देखते हैं। देखिए यहाँ टी का वर्ग है और यहाँ टी की घात चार है। ठीक है, तो देखिए हमें ऐसा भाग देना है कि ये दोनों कट जाए। तो देखिए टी की घात चार को हम क्या लिख सकते हैं, टी की घात चार को हम लिख सकते हैं टी का वर्ग गुणा टी का वर्ग। ठीक है, ये दो घात गुणा दो घात लिख सकते हैं। ठीक है, बटे हमें भाग देना है टी की घात दो से, तो एक टी की घात दो से एक टी की घात दो कट जाएगा। ठीक है, और यहाँ पर दो है। ठीक है, तो ये लिख देते हैं हम दो टी की घात दो गुणा टी की घात दो, तो इसका मतलब क्या है, दो टी की घात चार होगा, इसका गुणा करेंगे तो ये टी वर्ग से टी वर्ग कट जाएगा तो दो टी वर्ग आ जाएगा, तो हमारा दो टी वर्ग बार भाग जाएगा। अब देखिए दो टी वर्ग बार भाग जाएगा तो इसका गुणा इस पूरे में करते हैं। तो देखिए दो टी वर्ग का गुणा टी वर्ग से करेंगे तो कितना आएगा दो, और टी की घात दो गुणा दो कितना हो जाएगा, टी की घात चार हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए इसके बाद गुणा करेंगे फिर से दो टी के वर्ग में ऋण तीन से, तो ऋण धन का ऋण आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ वर्ग वाला पोर्शन है तो ये वर्ग वाले पोर्शन के नीचे लिखते हैं, ऋण धन का ऋण हो जाएगा। ठीक है, तीन का गुणा दो से करेंगे कितना आएगा, तीन दूनी छः टी का वर्ग। देखिए यहाँ क्योंकि टी का वर्ग है तो देखिए इसके नीचे इसलिए लिखे क्योंकि ये टी वर्ग वाले से टी वर्ग वाला घट जाएगा। तो यहाँ देखिए अब हम घटा देते हैं, यहाँ पर जब घटाते हैं तो चिन्ह परिवर्तन हो जाता है, धन है तो यहाँ पर ऋण हो जाएगा, ऋण है तो यहाँ पर धन हो जाएगा। अब देखिए दो टी की घात चार से दो टी की घात चार कट जाएगा तो यहाँ पर शून्य बचेगा, यहाँ क्या बचेगा, धन तीन टी की घात तीन बचेगा। देखिए यहाँ पर ये प्लस में है छः टी का वर्ग क्योंकि चिन्ह परिवर्तन हुआ, और ये माइनस में है तो देखिए छः में से गया कितना बचेगा, धन वाला चार टी का वर्ग, यहाँ क्या बचा ऋण नौ टी और यहाँ ऋण बारह। ठीक है, अब देखिए अब प्रथम पद क्या हो गया, तीन टी की घात तीन हो गया। अब देखिए इस प्रथम पद में टी के वर्ग से भाग दे के देखना है, तो देखिए टी के टी की घात तीन को क्या लिख सकते हैं हम, टी का वर्ग गुणा टी लिख सकते हैं, क्योंकि टी की घात तीन मतलब टी का तीन बार गुणा बटे यहाँ भाग देंगे हम टी वर्ग से, तो टी वर्ग से टी वर्ग कट जाएगा। ठीक है, और देखिए यहाँ पर तीन टी था तो यहाँ पर तीन टी लिख देंगे, तो तीन टी गुणा टी का वर्ग बराबर क्या होता है, तीन टी की घात तीन होता है। देखिए टी का वर्ग से टी का वर्ग कट गया तो तीन टी बचेगा, तो यहाँ पर देखिए हम कितने बार भाग देंगे, यहाँ पर तीन टी बार भाग देंगे।
अब देखिए तीन टी का गुणा टी के वर्ग से करेंगे और ऋण तीन से करेंगे, तो यहाँ पर गुणा करते हैं, तीन टी का टी की घा टी के वर्ग से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन एकम तीन, और टी का वर्ग और एक टी कितना हो जाएगा, टी की घात हो जाएगा तीन, ठीक है। अब देखिए ऋण तीन का गुणा तीन टी से होगा, ठीक है। अब टी वाले पोर्शन में लिखेंगे उसको, ऋण धन का ऋण हो जाएगा, तीन गुणा तीन, तीन तिया नौ, और ये टी का टी, ठीक है। इसको भी घटा देते हैं। अब घटाएंगे तो चिन्ह परिवर्तन हो जाएगा, यहाँ पर धन है तो ऋण हो जाएगा, यहाँ पर ऋण रहेगा तो धन हो जाएगा। अब देखिए ये जो है ये प्लस में है, ये माइनस में है, ये दोनों कट जाएंगे, ठीक है, ये दोनों कट जाएंगे, तो यहाँ क्या बचा, प्लस चार टी का वर्ग, ठीक है। ये देखिए ये माइनस में है, ये नीचे प्लस में हो गया, तो ये ये दोनों भी कट जाएंगे, यहाँ बचेगा ऋण बारह। अब देखिए चार टी का वर्ग बचा हमारे पास और हमें भाग देना है टी के वर्ग से, तो यहाँ पर लिखेंगे हम चार गुणा टी का वर्ग लिख सकते हैं इसको, बटे भाग देना है सबसे पहले पद से टी के वर्ग से, भाग दे के देखना है, टी के वर्ग से टी का वर्ग कट जाएगा, कितने बार भाग जाएगा, चार बार, यहाँ पर प्लस चार बार भाग जाएगा, ठीक है। अब देखिए इस चार का गुणा इससे करेंगे, चार का गुणा टी वर्ग से होगा तो कितना आ जाएगा, चार टी का वर्ग आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए चार का गुणा ऋण तीन से करेंगे तो चार तिया बारह और ऋण धन का ऋण बारह आ जाएगा। अब यहाँ पर घटा देते हैं, देखिए घटाएंगे तो यहाँ धन का ऋण हो जाएगा और ऋण का धन हो जाता है, ठीक है। तो ये प्लस वाला है, ये माइनस वाला है, ये दोनों कट गए, यहाँ माइनस वाला है, ये प्लस वाला है, ये दोनों भी कट गया, तो शेषफल कितना आ गया, शून्य आ गया, ठीक है। और देखिए हमारे पास भागफल क्या आ गया, भागफल बराबर आ गया हमारे पास, भागफल बराबर देखिए क्या है, टू टी का वर्ग धन थ्री टी धन फोर, ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है x की घात तीन ऋण तीन एक्स धन, इससे हमें भाग देना है x की घात पाँच ऋण चार एक्स की घात तीन धन एक्स वर्ग धन तीन एक्स धन एक में। तो यहाँ पर भाग देते हैं। सबसे पहले देखिए जिसमें भाग देना है उसका प्रथम पद देखते हैं और जिससे भाग देना है उसका प्रथम पद देखते हैं। तो यहाँ x की घात पाँच है और यहाँ x की घात तीन है। तो देखिए x की घात पाँच को x की घात तीन के रूप में क्या लिख सकते हैं, x की घात पाँच को लिख सकते हैं x की घात तीन गुणा x की घात दो, क्योंकि आधार समान होने पर गुणा में घातें जुड़ जाती हैं। तो ये तीन घात और दो घात कितना हो जाएगा, x की घात पाँच बटे x की घात तीन से हमें भाग देना है तो ये x की घात तीन से भाग दिए, तो x की घात तीन से x की घात तीन कट जाएगा, तो क्या बच जाएगा, x का वर्ग। इसका मतलब x वर्ग बार भाग जाएगा, तो ये x के वर्ग बार भाग दे दिए। अब जितने बार भाग गया उसका इस पूरे में गुणा करना है। तो देखिए x वर्ग से x की घात तीन में गुणा करेंगे तो आधार समान होने पर गुणा में घातें जुड़ जाएंगी, तो क्या आ जाएगा, x की घात तीन और दो x की घात पाँच आ जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर x की घात एक है और यहाँ पर x की घात दो है, तो अब इन दोनों का गुणा करेंगे तो ऋण तीन एक्स का गुणा x वर्ग से होगा तो x की घात तीन होगी, तो यहाँ पर लिखते हैं, यहाँ पर ऋण धन का ऋण आ जाएगा, तीन का गुणा एक से होगा, कितना आएगा, तीन एकम तीन, क्योंकि x वर्ग के साथ एक का गुणा है। ठीक है, और x वर्ग का गुणा x से होगा तो ये हो जाएगा x की घात तीन। ठीक है, धन, यहाँ देखिए x वर्ग का गुणा एक से होगा तो कितना आएगा, x वर्ग आएगा। ठीक है, अब देखिए इसको यहाँ पर घटा देते हैं तो जहाँ धन रहता है वहाँ ऋण हो जाता है और ऋण की जगह धन हो जाएगा, धन की जगह ऋण हो जाएगा, क्योंकि हम घटा रहे हैं। देखिए धन वाला है, ये ऋण वाला है, ये दोनों कट जाएंगे। यहाँ देखिए ऋण चार एक्स की घात तीन है और यहाँ पर कितना है, ऋण एक्स की घात ऋण तीन एक्स की घात तीन है और यहाँ ऋण तीन एक्स की घात तीन है, तो ये प्लस वाला है, ये माइनस वाला है, चार में से तीन गया, एक बचेगा, ऋण एक्स की घात तीन बच जाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए ये प्लस वाला है, ये माइनस वाला है, तो ये दोनों कट जाएंगे। इसके बाद बचेगा, यहाँ बचा धन तीन एक्स धन एक। अब देखिए x की घात तीन यहाँ माइनस में है और यहाँ पर x की घात तीन प्लस में है, तो इसको देखिए भाग दे रहे हैं, इसमें इससे भाग देना है। तो पहला पद लिखते हैं हम, x की घात तीन को क्या लिख सकते हैं, ऋण एक गुणा x की घात तीन लिख सकते हैं। ऋण एक का गुणा x की घात तीन से होगा तो ऋण x की घात तीन हो जाएगा। इसको हम इस रूप में लिख सकते हैं, भाग देना है हमें x की घात तीन से, तो देखिए x की घात तीन से x की घात तीन कट जाएगा, तो कितने बार भाग देना है हमें, ऋण एक बार, तो यहाँ पर ऋण एक बार भाग दे के देखते हैं। ऋण एक बार देंगे तो देखिए ऋण एक का गुणा x की घात तीन से होगा तो ऋण धन का ऋण x की घात तीन हो जाएगा। अब देखिए ऋण एक का गुणा ऋण तीन एक्स से होगा तो ऋण ऋण का धन हो जाएगा और तीन एक कम तीन एक्स हो जाएगा। इसके बाद देखिए यहाँ पर ऋण एक है और यहाँ धन एक है, ऋण धन का ऋण हो जाएगा, एक का गुणा एक से होगा, कितना आएगा, एक आएगा। ठीक है, अब यहाँ पर भी हम घटा देते हैं, ये ऋण है तो यहाँ धन हो जाएगा, यहाँ धन है, यहाँ ऋण, यहाँ धन का ऋण हो जाएगा। देखिए ये ऋण वाला है, ये धन वाला है, ये कट जाएंगे, यहाँ भी ये धन वाला है, ये ऋण वाला है, ये कट जाएगा। देखिए ये धन एक है और नीचे वाला भी धन में हो गया तो एक और एक धन दो हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए अब यहाँ सिंगल पद है, यहाँ तीन पद हैं, तो अब भाग नहीं जाएगा, ये हो जाएगा हमारा शेषफल।
और ये हो जाएगा हमारा भागफल। ठीक है, तो देखिए आंसर बराबर क्या हो जाएगा, आंसर बराबर हो जाएगा एक्स वर्ग ऋण एक, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन बटन को दबा दें। धन्यवाद।